हेलो स्टूडेंट, आज हम बचे हुए klystron के बारे में पढ़ेंगे। klystron का फर्स्ट पोर्शन कल हो गया था, वेलोसिटी मॉड्यूलेशन। नेक्स्ट आज हम पढ़ेंगे टू कैविटी और रिफ्लेक्स klystron के बारे में। तो देखिए, so klystron can be defined as it is the form of electron, it is the form of electron tube used for generation and amplification of microwave. जो klystron है वो एक इलेक्ट्रॉन की ट्यूब है जिसका यूज हम जनरेशन, जनरेट और एम्पलीफिकेशन ऑफ माइक्रोवेव इसके लिए करते हैं। It is a linear beam tube that involve an electron gun. ये एक लीनियर बीम ट्यूब होती है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन बीम होता है, टू और मोर कैविटी, एक या एक से ज़्यादा कैविटी भी हो सकती है for modulating the beam produce by electron gun. जो इलेक्ट्रॉन गन, गन ने बीम प्रोड्यूस की है उसको मॉडुलेट करने के लिए एक या एक से ज़्यादा कैविटी की हम हेल्प लेते हैं। तो मोस्ट कॉमन klystron जो होते हैं वो टू कैविटी होती है, मल्टी कैविटी होती है और रिफ्लेक्सिव कैविटी होती है। टू कैविटी klystron देखिए अब, इन दिस klystron यहाँ पे हमने दो कैविटी ले रखी है, बंचर कैविटी, इस कैविटी का नाम बंचर कैविटी है और यहाँ पे हमारी कैचर कैविटी, दोनों की दोनों क्या हमारी रेजोनेंट कैविटी है। इनको हम यूज करते हैं ampli as a amplifier, as a oscillator. अब क्या होगा, हमारी जो यहाँ पे कैथोड है इसको हमने ऑक्साइड से कोट किया गया है, इसमें से जो इलेक्ट्रॉन हमारे निकलेंगे वो एक्सेलरेट और फोकस्ड होते हुए कहाँ से पास हो जाएँगे, हमारे बंचर कैविटी से पास हो जाएँगे। अब ये जब बंचर कैविटी से पास होंगे तो they are always oscillation at the same time, क्योंकि इसका one surface is positive another is क्या है, नेगेटिव, तो इनकी वेलोसिटी में क्या आ जाएगा, एक चेंज आ जाएगा। और then they move towards catcher cavity and reach at the same time. As many electron are speeded up and slow down, uh, as slow down, net transfer of energy in buncher cavity is zero. तो बंचर कैविटी में जो नेट ट्रांसफर ऑफ एनर्जी रहेगा वो हमारा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। When electron pass through the catcher cavity, जब हमारे इलेक्ट्रॉन कैचर कैविटी से पास होते हैं, field is such that bunches of electron is slow down. तो जो हमारे बंचेज ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे हैं, स्लो डाउन हो जाते हैं वो। So the energy is given from the beam to field. तो यहाँ पे हमारी जो एनर्जी है वो एनर्जी जो हमारी है वो किसको दे, बीम से कहाँ दे दी जाती है, फील्ड को दे दी जाती है। हाफ ए साइकिल लेटर, आधे साइकिल कंप्लीट होने के बाद field is catcher is reverse. तो हमारा जो कैचर का फील्ड है वो क्या हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। और वो कैसे काम करता है, एक्सेलरेटिंग फील्ड की तरह काम करता है। But it act only on the low density. या इसकी बात इसके ऊपर ये है, ये मेन बात यहाँ पे ये है कि ये जो काम करता है सिर्फ इस बात पे काम करता है कि लो डेंसिटी या फिर नॉन बंच्ड पोर्शन होना चाहिए।
बीम का। Then the more electron more electron are slow down and then accelerated. So these net transfer of energy from the beam to the radio frequency circuit. तो यहाँ पे नेट ट्रांसफर ऑफ एनर्जी जो है बीम वो कहाँ कर देती है, रेडियो फ्रीक्वेंसी सर्किट में कर देती है, फिर कैविटी बोल देते हैं। अब क्या होगा, now a portion of a signal का अगर हम कुछ पोर्शन कैचर कैविटी से कपल्ड करके किसको दे देते हैं, बंचर कैविटी को दे देते हैं, तो ये चीज़ बार बार ऑसिलेट होती रहेगी। तो इसी तरीके से हमारा जो टू कैविटी klystron है वो कैसे काम करता है, ऑसिलेटर की तरह भी काम करता है। नेक्स्ट है हमारा रिफ्लेक्स klystron. इसमें ध्यान रखने की बात ये है, फर्स्ट तो इसमें यही है कि इसमें हम एक कैविटी का यूज करेंगे, लेकिन इसमें हम देखेंगे कि हमारी जो इलेक्ट्रॉन है वो एक ही कैविटी से दो बार पास हो रहे हैं, इसीलिए इसका नाम क्या है, रिफ्लेक्स klystron. अब इसका फंडामेंटल देख लेते हैं। Reflex klystron is low power low efficiency microwave oscillator. It has a cathode which emit electron. इसके पास क्या है, कैथोड जो इलेक्ट्रॉन को क्या करेगी, एमिट करेगी। लेकिन दूसरी मेन बात यहाँ पे फोकसिंग इलेक्ट्रोड की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि पूरा का पूरा जो हमारा ये सिस्टम है या डिवाइस है हमारा वो क्या है, शॉर्ट है। तो यहाँ पे फोकसिंग डिवाइस की फोकसिंग इलेक्ट्रोड की जरूरत नहीं पड़ती है। अब क्या होगा, यहाँ पे देखिए, एक तो हमारा यहाँ पे वोल्टेज है कि यहाँ है, तो यहाँ देखिए यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल कैविटी से जुड़ा हुआ है और यहाँ हमारा नेगेटिव है। जो नेगेटिव है उसको हम रिपेलर बोल रहे हैं। तो beam is accelerated toward the cavity. जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन की बीम निकलेगी वो किसकी तरफ एक्सेलरेट होना शुरू हो जाएगी, कैविटी की तरफ, क्योंकि इसके पास और विच कैविटी के पास क्या है, हमारी पॉजिटिव अप्लाइड वोल्टेज है, तो ये कैसे काम करेगी, एज ए एनोड की तरह काम करेगी। The electron pass through the gap in this cavity and continuous on the next electrode at which never. अब वो क्या होगा, जो हमारे इलेक्ट्रॉन इसके अंदर से पास होंगे ना, वो रिपेलर तक कभी नहीं पहुँच पाते, नेक्स्ट इलेक्ट्रोड तक कभी नहीं पहुँच पाते हैं। क्यों? क्योंकि ये हमारा किससे जुड़ा हुआ है, नेगेटिव से। इलेक्ट्रॉन के ऊपर भी नेगेटिव चार्ज है, इसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज, तो इसको क्या, क्या करना शुरू कर देगा, वो रिपेल करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे हम अब इसका ऑपरेशन देख लेते हैं, एक बार इस पे नजर डालिए। ये हमारा रिपेलर है, ये हमारी डिस्टेंस है यहाँ पे कि कोई भी जो इलेक्ट्रॉन है वो रिपेलर की तरफ कितनी दूरी पे गया है, ये हमारा टाइम है। अगर इसके ऑपरेशन को समझने की जरूरत है हमें तो हम क्या करेंगे, इंडिविजुअल इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। पहला देखिए पाथ ही, हम इस पाथ की बात कर रहे हैं, is that ये हमारे फर्स्ट इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रॉन के लिए है जो हमारा कैविटी में से उस टाइम पास हुआ था which pass through input circuit, या फिर इनपुट सर्किट उस टाइम पास हुआ था जिस टाइम पे हमारा पोटेंशियल क्या था, जीरो था। तो ये एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी से किसकी तरफ जाना शुरू हो जाएगा, हमारा रिपेलर की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, बट उसकी तरफ जाते ही ये क्या हो जाएगा, स्लो होना शुरू हो जाएगा और रिटर्न क्या होगा, ये वापस आ जाएगा, लेकिन को थोड़ा सा किसमें पेनिट्रेट कर जाएगा, ये रिपेलर गैप में।
या फिर रिपेलर स्पेस में थोड़ा सा एंट्री करेगा ये, ठीक है। अगर हम सेकंड, ऐसे ही सेकंड इलेक्ट्रॉन की बात करें इसकी, तो इसके लिए जो पाथ रहेगा वो हमारा बी रहेगा, ठीक है। अब क्या होगा, ये किस, अब ये जो सेकंड इलेक्ट्रॉन है ये हमारे एक्सेलरेटिंग फील्ड के टाइम, एक्सेलरेटिंग फील्ड के टाइम पे क्या हुआ है, पास हुआ है गैप के अंदर से। अगर ये ऐसे पास हुआ है तो इट्स मीन जो हमारा सेकंड इलेक्ट्रॉन है वो एक्सेलरेटिंग फील्ड के टाइम पे पास हुआ है। तो जैसे कि पता है एक्सेलरेटिंग फील्ड में हमारा क्या होता है, फील्ड हमारे इलेक्ट्रॉन को एनर्जी देता है और उसकी वेलोसिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो ये वेलोसिटी बढ़ जाती है तो ये जो ए था, ए इलेक्ट्रॉन से ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा किसकी तरफ, रिपेलर की तरफ, ज्यादा, ज्यादा पेनिट्रेट करेगा रिपेलर स्पेस की तरफ, और उसके बाद वापस क्या हो जाएगा, सेम टाइम पे वापस क्या हो जाएगा हमारा, लौट जाएगा। अगर हम ऐसे ही थर्ड इलेक्ट्रॉन की बात करें तो मान लीजिए ये हमारे गैप के अंदर से तब पास हुआ है जिस टाइम पे हमारा रिटार्डिंग फील्ड था, तो रिटार्डिंग फील्ड क्या कर देगा, उसको स्लो डाउन कर देगा, और वो ए से जब जिस टाइम पे पोटेंशियल जीरो था, जिस समय वोल्टेज जीरो थी, तो उससे कम डिस्टेंस पेनिट्रेट करेगा किसमें, रिपेलर स्पेस में, तो उस टाइम हमारा क्या रहेगा ये, लेकिन वो पहुंचेगा सेम टाइम पे ही, ठीक है। जैसे ही हमारे बंचीज इलेक्ट्रॉन जो हैं ये वापस किसके अंदर आएँगे, गैप के अंदर आएँगे, दिख नहीं रहा शायद, अभी देखिए द स्पेस इलेक्ट्रॉन जो फेज है हमारा वो कंडीशन, वो फेज कंडीशन किस पे डिपेंड होती है, हमारी फेज कंडीशन हमारी डिपेंड होती है energy is delivered from the bunched beam to the resonant cavity, की जो हमारी बीम है उसने रेजोनेंट कैविटी को कित-, एनर्जी कितनी डिलीवर की है वो इस चीज पर डिपेंड होती है। और फ्रीक्वेंसी ऑपरेशन को हम आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि अगर हम वेवलेंथ निकाल लेंगे, क्योंकि वेवलेंथ पहले ही बता दिया है, वेवलेंथ जो है वो हमारी किसके इक्वल होती है, डायमेंशन ऑफ कैविटी के इक्वल होती है, तो वहाँ से हम क्या निकाल देंगे, इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल देंगे। Thank you.